नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने crazy tips medicine YouTube channel में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं यूपी एनएचएम सत्ताईस सौ प्लस वैकेंसी को लेकर। दोस्तों बहुत बड़ी अपडेट आई हुई है, बहुत ही बिग अपडेट है। दोस्तों एक पीडीएफ को जारी किया गया है जिसमें ये बताया जा रहा है कि आपके सिलेक्शन से रिलेटेड कोई न्यूज़ आई है। दोस्तों बहुत बड़ी अपडेट है, इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा तभी आपको पूरी बातें समझ आएगी। दोस्तों इस चैनल पे जो नए हैं प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसे ही एनएचएम से और मेडिकल से रिलेटेड वीडियो लेकर आता रहता हूं। दोस्तों सबसे पहले आपको बता दें कि लिखा क्या है। दोस्तों इस पीडीएफ को मैंने टेलीग्राम आईडी पर हमने डाल दिया, वहाँ पर जाके आप लोग देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। दोस्तों इसमें लिखा है staff nurse S N N U H M, ठीक है, के लिए भर्ती की आवंटन के तहत विविध विविध स्टाफ नर्स पदों के लिए स्थान वरीयता का चयन करने के लिए निर्देश और निर्देश निर्देशन राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन उत्तर प्रदेश। स्थान वरीयता का चयन पहले नंबर में दिया है स्टाफ नर्स में कि एनएचएम कार्यकर्ता के तहत लिखित परीक्षा के लिए चयनित उम्मीदवारों से स्थान वरीयता मांग मांगने के लिए एक ऑनलाइन आवेदन विकसित किया गया है, यानी कि एक ऑनलाइन आवेदन विकसित किया गया है, लिंक विकसित किया गया है। उम्मीदवारों को ऑनलाइन आवेदन पत्र पर लिंक, ये लिंक दिया हुआ है, इस पर आप क्लिक करेंगे, इसको मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, ठीक है, द्वारा अपने अनुक्रमांक, रोल नंबर और जन्म तिथि के साथ लॉगिन करना होगा। दोस्तों अभी मैंने इसको लॉगिन किया, जब मैं इसको लॉगिन किया तो मैं अपना रोल नंबर या किसी भी स्टूडेंट का जो भी कैंडिडेट हैं जो एनएचएम का एग्ज़ाम दिए हैं यू सत्ताईस सौ प्लस वैकेंसी का, तो वो अपना रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ जब मेंशन करेंगे तो इसमें फिर से सेम प्रोसेस दे दे रहा है कि आपको 72 करके ए, कुछ डिस्ट्रिक्ट हैं उसको फिर से सेलेक्ट करने हैं। बट अभी आप सेलेक्ट ना करिएगा, इस पर हम कंफर्म करके क्या है कैसे क्या करना है इसके बारे में न्यूज़ बताएंगे, एक वीडियो अलग से बनाएंगे। बट आपको बता दे रहे हैं कि ऐसे ऐसे क्या क्या इसमें अपडेट जारी किया गया है। तो लिंक पर जब हमने क्लिक किया देखा तो उसमें फिर से Location को Location एंड position प्रीफर करने को दे रहा है, यानी कि district select करने को दे रहा है। सेवेंटी टू डिस्ट्रिक्ट ऐसे समथिंग है, उसको डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट करना है और फिर से कंफर्म करना है। बट इसमें लिखा क्या है उसके बारे में बता देते हैं, ठीक है। अनुक्रम अनुक्रमांक, रोल नंबर और जन्म तिथि के साथ लॉगिन करनी है। तीसरे में लिखा स्थान की वरीयता प्रदान करने के लिए उम्मीदवारों को ड्रॉप डाउन बॉक्स से जिले का चयन करना होगा, यानी कि फिर से ड्रॉप डाउन बॉक्स में जिले का चयन करना होगा। उम्मीदवार को उपलब्ध सभी स्थानों के लिए वरीयता प्रदान करनी होगी। यदि वे सभी स्थानों के लिए वरीयता प्रदान करने का विकल्प नहीं चुनते हैं तो सभी स्थानों के लिए उनकी उम्मीदवारी पर विचार नहीं किया जाएगा। यदि स्थान समाप्त हो जाता है, ऐसे स्थिति में एक यादृच्छिक स्थान उनके आवंटित उन्हें आवंटित किया जाएगा। ठीक है, पांचवा में लिखा है कि मैं वही सेम प्रोसेस है जो जिसमें आप पूरे सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद से नीचे देगा कि मैं पूरी तरह से समझता समझती हूँ कि किस स्थान के संदर्भ का विवरण, जैसे कि जैसे सेम मैंने उसमें बताया था, बट इतना लंबा वीडियो नहीं बनाएंगे ताकि हम आपको टाइम वेस्ट ना हो। छठे में लिखा है कि अंतिम जमा करने से पहले चयनित स्थान और वरीयताओं का पुनरावलोकन। सातवां दिया स्थान वरीयता का अंतिम जमा व टाइम पासवर्ड ओटीपी आधारित होगा। ओटीपी पंजीकृत मोबाइल नंबर आरएमएल को साझा किया जाएगा। उम्मीदवार आरएमएल पर भेजे गए सभी पासवर्ड ओटीपी डालने के बाद फॉर्म जमा करने होंगे। इसमें दिया है स्थान वरीयता को सबमिट करने के लिए तीन दिन की अवधि दी जाएगी। सोलह फरवरी 2021 दोपहर एक बजे से शुरू होकर 19 फरवरी दोपहर एक बजे तक खत्म होगी, यानी कि 16 फरवरी, यानी कि आज तो आपका आज सोलह ही है, ठीक है। 16 फरवरी 2021 दोपहर एक बजे से शुरू होकर 19 फरवरी 2021 दोपहर एक बजे तक खत्म होगी। इस पद के लिए के लिए जिसकी लिखित परीक्षा दिनांक 24 जनवरी 2021 को आयोजित की गई थी। नोट: उम्मीदवार संबंधित सबमिशन करने की तिथि दिनांक तक स्थानों की वरीयता को संशोधित करने के लिए सक्षम होंगे। अंतिम दिनांक को बढ़ा बढ़ाए जाने के मामले में पिछले सबमिट किए गए सभी स्थानों की वरीयता विवरण संबोधित नहीं किए जा सकती है, संबोधित नहीं की जा सकती है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे जो आप देख सकते हैं इसमें कुछ कुछ यहाँ पे डेट को बढ़ाए गए हैं जिसमें आपको कुछ सबमिट करने हैं। क्या सबमिट करना है इस पे हम कंफर्म करके आपको ज़रूर बताएंगे कि क्या चीज़ें कैसे क्या करनी है। तो आप लोग प्लीज़ अभी जल्दीबाजी ना करिएगा, नहीं तो सारी चीज़ें गड़बड़ हो जाएंगी। और इसमें सुनने में ये आ रहा है कि जो लोग शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं उन्हीं के पास, उन्हीं का ये खुलेगा ऑप्शन दे रहा है कि आप अपना district select करने के लिए। तो इसके बारे में अभी मुझे नॉलेज नहीं है, कंफर्म नॉलेज नहीं, बट मैं कंफर्म करके आपको ज़रूर बताऊंगा। ठीक है, तो आप लोग प्लीज़ जल्दीबाजी ना करिएगा, किसी के चक्कर में ना आइएगा। मैं इस पर कंफर्म नॉलेज लेकर फिर आपको बताएंगे। सो थैंक यू दोस्तों, आशा है कि आपको समझ आ गया होगा। अभी लेटेस्ट पीडीएफ जारी किया गया है।